नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबों का लर्निंग ऑन ट्यूब पर। और आज इस चैनल पे हम लोग संवैधानिक विकास के अंतर्गत राजगोपालाचारी फॉर्मूला को पढ़ेंगे। दोस्तों, आप सबको लग रहा होगा कि संवैधानिक विकास में राजगोपालाचारी फॉर्मूला तो ये तो बहुत ज्यादा हो गया, लेकिन नहीं दोस्तों, ये भी इसी चैप्टर में शामिल है, तो इसे भी पढ़ लेना जरूरी है, क्योंकि 1935 की के अधिनियम के बाद और भी कई तरह के भारतीय प्रयास हुए थे। 1935 तक का जो अधिनियम हमने पढ़ा ये सब तो ब्रिटिश सरकार की तरफ से था, और भारतीय लोग अपनी तरफ से क्या-क्या प्रयास कर रहे थे संवैधानिक विकास के दिशा में, तो उन सबको भी एक बार देख लेना जरूरी है। तो राजगोपालाचारी फॉर्मूला इसका प्रथम प्रयास था। तो किसी भी टॉपिक को पढ़ने से पहले, स्टार्ट करने से पहले तीन प्रश्न सबसे पहले जरूरी है जानना, क्या, क्या, क्यों। तीन नहीं, अगर माना जाए तो और भी ज्यादा निकलते हैं, क्या, क्यों, कब और कैसे। ये सब कुछ प्रश्न हैं जिनके अगर हम उत्तर जान ले तो टॉपिक को समझना आसान हो जाता है। तो राजगोपालाचारी फॉर्मूला एक्चुअली था क्या? तो राजगोपालाचारी फॉर्मूला जो था यह एक्चुअली, जैसा कि अभी अभी बताया मैंने, संवैधानिक विकास की एक इस प्रक्रिया में भारतीयों द्वारा किया गया एक प्रयास था, यह भारतीय प्रयास था, ठीक है, इसे भारतीय प्रयास कह सकते हैं, ठीक है। क्यों, यह क्यों लाया गया था? तो यह लाया गया था किसी भी तरह का अगर अधिनियम, कोई भी एक्ट या कुछ भी अगर ब्रिटिश सरकार के द्वारा या फिर हमारे भारतीयों द्वारा या कुछ भी प्रयास किया जाता तो या तो उस चीज को मुस्लिम लीग अगर पसंद नहीं करती तो कभी कांग्रेस पसंद नहीं करती, इस वजह से सहमति नहीं हो पाती थी। तो इस, इस राजगोपालाचारी फॉर्मूला को लाने का मेन मकसद यही था कि कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच जो गतिरोध है उनको दूर किया जाए, कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच सहयोग बढ़ाने के लिए, ठीक है, सहयोग बढ़ाने के लिए यह राजगोपालाचारी फॉर्मूला लाया गया था। और यह किसके द्वारा लाया गया था राजगोपालाचारी फॉर्मूला? जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है, तो यह राजगोपालाचारी के द्वारा लाया गया था, राजगोपालाचारी के द्वारा, ठीक है।
और कब लाया गया था, यह एक महत्वपूर्ण प्रश्न बनता है, कब? तो यह लाया गया था 10 जुलाई 10 जुलाई 1944 को। और कैसे लाया गया था, तो कैसे लाया गया था इसको हम थोड़ा सा डिटेल में पढ़ लेते हैं, ठीक है। तो चलिए डिटेल में चलते हैं, एक बार इसको मिटा लेते हैं, फिर उसके बाद स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो राजगोपालाचारी फॉर्मूला जो है यह किस प्रकार से लाया गया था, अर्थात कैसे लाया गया था, इसके क्या उद्देश्य थे, इसके मकसद या फिर विशेषताएं क्या थी, तो यह अब हम लोग पढ़ लेते हैं, ठीक है। हालांकि राजगोपालाचारी फॉर्मूला जो था यह स्पष्ट रूप से तो अलग पाकिस्तान की, अलग पाकिस्तान राष्ट्र का समर्थन नहीं करता था, लेकिन यह अप्रत्यक्ष रूप से इसने अप्रत्यक्ष रूप से पाकिस्तान का समर्थन कर दिया था। अप्रत्यक्ष रूप से इस राजगोपालाचारी फॉर्मूला में पाकिस्तान का समर्थन ही था। सबसे पहली बात तो ये, ठीक है। इसकी विशेषताएं क्या-क्या थी, अर्थात इसमें क्या-क्या प्रावधान थे, तो यह देख लेते हैं। तो पहला प्रावधान यह था कि मुस्लिम लीग जो है, मुस्लिम लीग भारतीय स्वतंत्रता की मांग का समर्थन करे। भारत की स्वतंत्रता की जो मांग की जा रही है भारतीय जनता द्वारा, उसका मुस्लिम लीग समर्थन करे। इसमें सबसे पहली पहला प्रावधान तो यह था। और दूसरा प्रावधान था राजगोपालाचारी फॉर्मूला में, दूसरा प्रावधान प्रांतीय सॉरी प्रांतों में अस्थायी सरकारों की स्थापना के कार्य में मुस्लिम लीग अस्थायी सरकार की स्थापना, अस्थायी सरकार की स्थापना में, यह अस्थायी सरकार कहाँ, प्रांतों में, ठीक है, प्रांतों में अस्थायी सरकार की स्थापना में मुस्लिम लीग कांग्रेस के साथ सहयोग करे। मुस्लिम लीग को इसमें सहयोग करने को कहा गया था, कांग्रेस का सहयोग करे, ठीक है। और तीसरा इसमें था, तीसरा प्रावधान इसमें यह था कि इसमें उत्तर पश्चिम, लिख लेती हूं, उत्तर पश्चिम और उत्तर पूरब, इन दोनों भागों में भारत के उत्तर पश्चिम और उत्तर उत्तर पूर्व जो प्रांत थे, उन सब में एक जनमत संग्रह कराया कराया जाए उत्तर पश्चिम और उत्तर पूर्व के मुस्लिम बहुल मुस्लिम बहुल, जहाँ पर भी मुस्लिमों की जनसंख्या अधिक है तो इन मुस्लिम बहुल क्षेत्रों में एक जनमत सर्वेक्षण कराया जाए। मुस्लिम बहुल क्षेत्रों में जनमत संग, जनमत सर्वेक्षण, एक जनमत सर्वेक्षण कराने की इसमें प्रावधान किया गया था और उसके आधार पर यह तय करने को किया गया था कि वे भारत में रहना चाहते हैं या नहीं। के आधार पर भारत में रहना चाहते हैं या नहीं, वे भारत में रहेंगे या फिर भारत से बाहर या फिर भारत से अलग एक अपना स्वतंत्र राज्य बना करके रहेंगे, इस बात का जनमत सर्वेक्षण कराया जाने की मांग की गई थी इस राजगोपालाचारी फॉर्मूला में। ठीक है, तो तीसरा हो गया। अब चलते हैं चौथे की ओर। चौथा क्या प्रावधान था? अगर देश का विभाजन होता है, देश के विभाजन की स्थिति में, विभाजन की स्थिति में कुछ महत्वपूर्ण विषय जैसे कि स्थिति में कुछ महत्वपूर्ण विषय जैसे कि प्रतिरक्षा, रक्षा का क्षेत्र आज भी महत्वपूर्ण है और हमेशा किसी भी किसी भी देश के लिए यह महत्वपूर्ण विषय होगा। प्रतिरक्षा, उसके अलावा उद्योग, वाणिज्य वाणिज्य, संचार, आवागमन, इन सबसे इन सबसे रिलेटेड दोनों राष्ट्रों के बीच कोई संयुक्त समझौता किया जाए। ठीक है, इन सब के संबंध में दोनों राष्ट्रों, अगर विभाजन होता है तो भारत के अलावा दूसरा जो एक नया राज्य बनेगा या फिर देश बनेगा, उनके संबंध में दोनों राष्ट्रों के बीच या फिर दोनों सरकारों के बीच एक संयुक्त समझौता हो। ठीक है, तो संयुक्त समझौता का इसमें रखा गया था। और इसके अलावा पांचवा इसमें यह था कि ये बातें उसी स्थिति में स्वीकृत होंगी जब ब्रिटेन भारत को पूरी तरह से स्वतंत्र घोषित कर देगा। जब ब्रिटेन भारत को पूर्ण स्वतंत्र करे, तभी ये सारी बातें लागू होंगी। ठीक है, इस प्रस्ताव को मुस्लिम लीग ने अस्वीकार कर दिया। मुस्लिम लीग द्वारा यह अस्वीकृत हो गया। मुस्लिम लीग ने अस्वीकार कर दिया। क्यों? क्योंकि मुस्लिम लीग की तो पहली मांग यही थी कि पृथक पर, पृथक पाकिस्तान अस्वीकृत। तो पृथक पाकिस्तान की चूंकि इसमें बात नहीं की गई थी, अप्रत्यक्ष था, लेकिन प्रत्यक्ष रूप से पाकिस्तान की बात इसमें नहीं की गई थी, इसलिए मुस्लिम लीग को यह राजगोपालाचारी फॉर्मूला पसंद नहीं आया और उसने इसको अस्वीकृत कर दिया। उसके बाद हिंदू नेताओं हिंदू नेताओं और कांग्रेस, हिंदू नेता जितने भी थे और कांग्रेस ने इसको, कांग्रेस ने भी इसको अस्वीकृत कर दिया। अब कांग्रेस ने क्यों इसे अस्वीकृत किया? तो इसमें कांग्रेस की राय यह थी कि इसमें इस राजगोपालाचारी फॉर्मूला में देश के बंटवारे की बात कही गई है, विभाजन वाला जो ये टॉपिक इन्होंने ऐड कर दिया, इस इस पर कांग्रेस को ऐतराज था, इसलिए कांग्रेस ने भी इसे मानने से इनकार कर दिया। ठीक है, तो इस तरह से यह राजगोपालाचारी फॉर्मूला भी असफल हो गया, यह टिक नहीं पाया। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, vavel yojna देख लेते हैं। vavel yojna में क्या बातें थी। राजगोपालाचारी फॉर्मूला का डेट याद रख लीजिएगा, 10 जुलाई 1944। मैंने शुरू में भी बताया था, 10 जुलाई 1944 को यह राजगोपालाचारी फॉर्मूला लाया गया था, लेकिन यह असफल रहा था अपने प्रावधानों के वजह से। नेक्स्ट पे चलते हैं, vavel yojna पढ़ लेते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं कि vavel yojna जो थी यह कब लाई गई थी। तो vavel yojna 25 जून 25 जून 1945 को लाई गई थी। इस समय द्वितीय विश्व युद्ध में ब्रिटेन और उसके सहयोगी देश विजयी घोषित हो चुके थे, अर्थात ब्रिटेन और मित्र देशों की जीत हो चुकी थी। ठीक है, और यह 25 जून 1945 को क्या हुआ कि शिमला में शिमला में एक मीटिंग बुलाई गई। उस समय तत्कालीन वायसराय थे वायसराय थे उसमें उस समय लॉर्ड वेवेल।
लॉर्ड वेवेल, इन्होंने भारतीय नेताओं का एक सम्मेलन आयोजित किया शिमला में, ठीक है। और इसी शिमला सम्मेलन में उन्होंने एक प्रस्ताव प्रस्तुत किया। vavel yojna एक तरह का प्रस्ताव था एक्चुअली। तो इस प्रस्ताव की क्या-क्या बातें थी यह देख लेते हैं। अर्थात इस vavel yojna में क्या-क्या मुख्य बातें थी। तो पहली बात तो यह, यह थी इसमें कि जब तक भारतीय स्वयं अपना samvidhan नहीं बना लेते तब तक अंतरिम व्यवस्था के रूप में अधिशासी परिषद का भारतीयकरण कर दिया जाएगा। अधिशासी परिषद जो चल रहा था उस समय राज्यों अथवा केंद्र में, उसका भारतीयकरण कर दिए जाने की बात इसमें लॉर्ड वेवेल ने कहा, ठीक है। तो अधिशासी परिषद का भारतीयकरण कर दिया जाएगा, लेकिन इसमें उन्होंने कहा कि भारतीय राजनेताओं को, मुसलमानों को तथा सवर्ण हिंदुओं के बीच समानता के आधार पर प्रतिनिधित्व दिया जाएगा और उसमें दलित वर्गों और सिखों का एक-एक प्रतिनिधि होगा। इसके अलावा गवर्नर जनरल और सेनाध्यक्ष के अतिरिक्त सभी पद भारतीयों को सौंपा जाएगा। गवर्नर जनरल उस समय अ, सुप्रीम पावर रखता था, तो गवर्नर जनरल का पद, गवर्नर जनरल और सेनाध्यक्ष का पद, ये दोनों vavel yojna के अकॉर्डिंग अंग्रेजों ने अपने पास रखा और बाकी सभी पदों में भारतीयों को भी सौंपने की बात कही, ठीक है। और इसमें, अ, इस अधिशासी परिषद में उन्होंने कहा कि इसमें भारतीय राजनेताओं अर्थात भारत के जो नेता हैं, भारतीय राजनेताओं और मुसलमानों, राजनेताओं, ठीक है, मुसलमानों, मुसलमानों, मुसलमानों के अतिरिक्त उसमें सवर्ण हिंदुओं, ठीक है, सवर्ण हिंदुओं, इन सबको समानता के आधार पर प्रतिनिधित्व दिए जाने की बात कही वेवेल ने, ठीक है। और इसके अलावे इसमें इसमें एक और मुख्य बात थी कि इसमें एक एक प्रतिनिधि दलित वर्ग, दलित और सिखों के वर्ग से भी एक एक प्रतिनिधि होंगे, एक एक प्रतिनिधि इसमें होंगे, ठीक है। तो चलिए अब इस पे विरोध का कारण क्या था यह देख लेते हैं, ठीक है। सबसे पहले तो अगर मुस्लिम लीग की बात करें तो विरोध के कारण, अगर मुस्लिम, मुस्लिम लीग ने इसका किस लिए विरोध किया तो उसका कारण की अगर बात करें तो मुस्लिम लीग के विरोध का कारण यह था, मुस्लिम लीग ने इसमें विभाजन के लिए कोई स्पष्ट प्रावधान नहीं देखा। इसमें स्पष्ट रूप से विभाजन संबंधी कोई बात नहीं कही गई थी, तो इसलिए मुस्लिम लीग का यह स्वीकार नहीं था यह सब, क्योंकि मुस्लिम लीग का तो पहला ही एजेंडा था अलग पाकिस्तान, ठीक है। और कांग्रेस को क्यों इस पे विरोध था, तो कांग्रेस को इस पे इसलिए, सॉरी, कांग्रेस को इस पे इसलिए विरोध था अथवा ऐतराज था कि कांग्रेस ने इसमें हिंदुओं और मुसलमानों के प्रतिनिधित्व का अनुपात समान देखा। हिंदुओं और मुसलमानों का इसमें कांग्रेस को प्रतिनिधित्व समान दिखा और समान था भी। अब भारत में उस समय हिंदुओं की जनसंख्या अधिक थी और मुसलमानों की कम थी, तो फिर हिंदुओं को उनकी जनसंख्या के अनुपात में न दे करके मुसलमानों के बराबर कर दिया गया था। अब चूंकि मुसलमानों की जनसंख्या कम है तो उन्हें हिंदुओं के अनुपात में कम सीटें मिलनी चाहिए और जो सीटें बच जाती हैं वो हिंदुओं को मिलनी चाहिए एक्स्ट्रा सीटें, चूंकि हिंदुओं की जनसंख्या अधिक है। तो यह चीज जो था कांग्रेस का, तो यह इसमें वैवेल को स्वीकार नहीं था, इसलिए कांग्रेस ने भी इसका विरोध कर दिया और इस तरह से यह वार्ता भी असफल हो गई, यह vavel yojna भी असफल साबित हो गई। तो इस तरह से हमारा राजगोपालाचारी फॉर्मूला जो कि हमारा अपना भारतीय प्रयास था, राजगोपालाचारी के द्वारा लाया गया था, और vavel yojna जो कि लॉर्ड वेवेल के द्वारा लाया गया था, ये दोनों ही योजना और दोनों ही प्रावधान या फिर दोनों ही सहमति के बिंदु जो थे, ये दोनों ही विफल हो गए। तो इस तरह से सहमति बन नहीं पाई। अब आगे बढ़ते हैं, आगे क्या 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 इसमें संवैधानिक विकास की प्रक्रिया में आगे क्या क्या चीजें आई वो देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। वो कैबिनेट मिशन, ठीक है, और माउंटबेटन योजना, ये सब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही दोस्तों। वीडियो पसंद आए तो प्लीज इसको शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब करके मुझे मोटिवेट जरूर करें। Thank you.